बच्चों, आज हम ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया exothermic रिएक्शन और ऊष्माशोषी अभिक्रिया Endothermic रिएक्शन पर बात करेंगे और इसके कुछ रोचक पहलुओं को समझेंगे। चलिए एक रिएक्शन से स्टार्ट करते हैं। ये एक रासायनिक अभिक्रिया है, इसको जरा पहचानिए, ये क्या है? ये है कैल्शियम ऑक्साइड। बिल्कुल सही पहचाना। इसे हम बिना बुझा चूना भी कहते हैं, इसे हम लाइम कहते हैं, चूना कहते हैं या क्विक लाइम कहते हैं। इसका नाम मैंने क्या बताया आपको? कैल्शियम ऑक्साइड, बिना बुझा हुआ चूना। तो बच्चों, जब ये बिना बुझा चूना जल के साथ H2O के साथ क्रिया करता है, यह क्रिया बहुत तेजी से होती है, तीव्रता के साथ होती है, तो फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम क्या कहते हैं? स्लेक्ड लाइम बोलते हैं। हम इसे बुझा हुआ चूना कहते हैं। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम कहते हैं बुझा हुआ चूना और कैल्शियम ऑक्साइड को हम कहते हैं बिना बुझा चूना। तो बिना बुझा चूना जब जल के साथ क्रिया करता है तो बुझा हुआ चूना बन जाता है और इसमें काफी मात्रा में या लार्ज अमाउंट में ऊष्मा भी हमें प्राप्त होती है। तो फिर यह अभिक्रिया कहलाएगी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, क्योंकि इसमें एक बड़े अमाउंट में हमें ऊष्मा प्राप्त हुई है, तो इसे हम कहेंगे exothermic रिएक्शन। तो बच्चों, ये अभिक्रिया आपने सामान्य तौर पर देखी होगी कि जब हम बाजार से चूना लेकर आते हैं और उसको एक पात्र के अंदर, मिट्टी के पात्र के अंदर जब उसको रखकर पानी उसमें डालते हैं तो हम देखते हैं कि वो आ, क्या होता है, तब वो पात्र गर्म होने लगता है और काफी बड़े अमाउंट में ऊष्मा हमें वहां प्राप्त होती है। तो ये calcium oxide CaO plus H2O जल और ये रिएक्शन हुई CaOH twice calcium hydroxide और हमें ऊष्मा प्राप्त हुई। तो इस अभिक्रिया को हम कहेंगे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, exothermic रिएक्शन। तो बच्चों, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया की फिर परिभाषा क्या हुई कि जिन रासायनिक अभिक्रियाओं में ये रासायनिक अभिक्रिया हुई और उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी प्राप्त हो जाए तो हम कहेंगे कि वो रासायनिक अभिक्रिया कैसी है, ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है। और इसके उदाहरण के तौर पर हमने लिया कि ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है, बिना बुझा चूना, जब ये जल के साथ तीव्रता से क्रिया करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बुझा हुआ चूना बनाता है तो इसमें हमें काफी मात्रा में या लार्ज अमाउंट में ऊष्मा प्राप्त होती है।
अब बच्चों यहां एक मजेदार बात और हो रही है, हम इस उदाहरण के साथ एक बात और कर सकते हैं कि देखिए इसमें ये दो अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद बना रहे हैं, एक उत्पाद बना रहे हैं। तो ये अभिक्रिया हम, इस अभिक्रिया को हम संयोजन अभिक्रिया या कॉम्बिनेशन रिएक्शन के उदाहरण के रूप में भी दे सकते हैं कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद बनाते हैं तो हम उसे कहते हैं संयोजन अभिक्रिया, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो यह अभिक्रिया फिर संयोजन अभिक्रिया के उदाहरण के रूप में भी दी जा सकती है। तो आपको एग्जाम्पल में दो एग्जाम्पल तैयार करने की आवश्यकता नहीं होगी, आप संयोजन अभिक्रिया या कॉम्बिनेशन रिएक्शन के एग्जाम्पल में भी उष्माक्षेपी अभिक्रिया या exothermic रिएक्शन का एग्जाम्पल दे सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं अब उष्मा शोषी अभिक्रिया, एंडोथर्मिक रिएक्शन के ऊपर। तो एंडोथर्मिक रिएक्शन में क्या होगा बच्चों, देखिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। ये हमने लिया है यहां पर कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3, जिसको आपको पता है लाइम स्टोन भी बोलते हैं, चूना पत्थर। क्या बोलते हैं इसको? लाइम स्टोन या चूना पत्थर। और ये जब आप इस कैल्शियम कार्बोनेट को ऊष्मा देते हैं तो फिर क्या होगा, ये calcium carbonate calcium oxide CaO, जिस पर हम काफी बात अभी कर चुके हैं, कैल्शियम ऑक्साइड, चूना, बिना बुझा चूना, लाइम या क्विक लाइम, कई नामों से हम इसको पुकारते हैं। तो फिर ये ऊष्मा देने पर क्या होगा, ये कैल्शियम ऑक्साइड में कन्वर्ट होगा और कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी। तो बच्चों ये कैल्शियम कार्बोनेट ऊष्मा देने पर कैल्शियम कार्बोनेट का ऊष्मीय वियोजन हुआ है और ऊष्मीय वियोजन होकर ये कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण हुआ है। तो बच्चों ये अभिक्रिया हमारी हुई ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, एंडोथर्मिक रिएक्शन, कि जिन रासायनिक अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के दौरान ऊष्मा ली जाती है, है ना, ऊष्मा लेकर ये अभिक्रिया हुई है और ये ऊष्मीय वियोजन हुआ है, ये एक कंपोनेंट एक से ज्यादा कंपोनेंट में टूटा है, ये अभिक्रिया कहलाएगी हमारी ऊष्मीय वियोजन अभिक्रिया, जिसको हम कह रहे हैं ऊष्माशोषी रासायनिक अभिक्रिया। तो बच्चों फिर हमारी ये वियोजन अभिक्रिया का भी बढ़िया एग्जाम्पल हो गया है ना, डिकम्पोजिशन रिएक्शन का, कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें एकल अभिकर्मक टूटकर दो या दो से अधिक नए उत्पाद बनाता है तो हम कहते हैं उसको वियोजन अभिक्रिया। और यहां पर कौन सा वियोजन हुआ है, यहां ऊष्मीय वियोजन हुआ है और इसे हम कहेंगे ऊष्मीय वियोजन हुआ है और इस अभिक्रिया के दौरान ऊष्मा ली गई है, इसलिए हम इसको कह रहे हैं ऊष्माशोषी अभिक्रिया या एंडोथर्मिक रिएक्शन। तो हम इस ऊष्माशोषी अभिक्रिया के उदाहरण को वियोजन अभिक्रिया के उदाहरण के रूप में भी लिख सकते हैं कि ऐसी रासायनिक अभिक्रियाएं जिसमें उत्पाद के दौरान ऊष्मा ली जाती है उन्हें ऊष्माशोषी रासायनिक अभिक्रियाएं कहते हैं और यही हम वियोजन अभिक्रिया के उदाहरण के रूप में भी दे सकते हैं। तो जब ऊष्मा प्राप्त होती है तो हम कहते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, और इसे हम संयोजन अभिक्रिया के उदाहरण के रूप में कैल्शियम ऑक्साइड का की जल के साथ क्रिया को दे सकते हैं।
और जब अभिक्रिया में उत्पाद के निर्माण के दौरान ऊष्मा ली जाती है तो हम इसे ऊष्माशोषी रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। और ये कैल्शियम कार्बोनेट के जो ऊष्मीय वियोजन है हुआ है, जिसे हम ऊष्माशोषी अभिक्रिया का उदाहरण दे रहे हैं, इसे हम वियोजन अभिक्रिया के उदाहरण के रूप में भी लिख सकते हैं। धन्यवाद।